Okay then, so अब I think आप लोगा practical अच्छी तरह से हो गया होगा almost on the verge of completion होगा और theory करने में आपको बहुत बोर हो रहा होगा but please करना है because we know that approximately 20-25 marks का CA final SFM में theory आता है and आप लोगो बोर ना हो आप लोगो फटा फट हो जाए दो तीन बार must the theory revise हो जाए exam में पहुचने के पहले and therefore I have made a 15-pager theory for you yes, so telegram channel से पड़ावाद डाउनलोड कर लो अगर आप group 2 वाले हो then in that case आप तो subscribed लो group 1 वाले, please subscribe कर लो for more and more better updates right, at least result तक आपन साथ में रहेंगे फिर बात में तो obviously अब charter बन जाएंगे and then no, there's no looking back so मैंने और भी बोट सारी चीज़े सोची है जैसे online live trading and all of that so you can subscribe, काफी अच्छा content आपको यहाँ पे मिलते रहेगा so CA final SFM 15-page theory मैं मेरे telegram channel पे share कर रहा हूँ telegram channel description box में मिलेगा तो sir कैसा है, यह theory तो यह रहा आप लोग के सामने 15 pages, sir एक chapter approximately एक एक दो-दो pages में main जो भी अपने chapter दे securitization, start-up finance yes start-up finance के बाद risk management and then security analysis and then yes, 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 yes and then financial policy and corporate strategy तो सब आगे है आपको इसके अलावा और कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है plus जो अपने बाकी chapters है, जो practical oriented chapters है उन लोग का भी मैंने यहाँ पे theory ले लिया है जो मुझे लग रहा है कि आ सकता है so that you can just quickly go through अगर मुझे यह फटा-फट एक recap करवाना है क्या बोलते हो, करवा दूँ चलो आप, करवा देते हैं पहले फटा-फट comment कर दो कि और यो वीडियो all well बराबर है येस सर एकदम बराबर है वैसे ये live नहीं है, ये recorded आपको vote पर मिल रहा है बट आदत हो गई है live के बाद ये करने की, but yes definitely आप लोग ये comment जरूर करना की कैसा लग रहा, आप लोग को ये notes प्लस जो formula का notes दिया था and all of that and और आप लोग की कुछ चीजे होगी तो भी बताना फिलाल मैं स्टार्ट कर रहा हूँ सिक्रेटाइजेशन के उपर से सिक्रेटाइजेशन का मतलब क्या होता है तो bank होता है, bank के पास बहुत सारे assets होता है, तो देखो एकदम फटा-फट मैं quick fire revision रखोंगा because I know your time is important and जितने भी ये pages है quickly एकदम इसको complete करना है तो securitization का मैं आप लोग को process बता देता हूँ because एक बार वो process समझ गए उसके बाद में उससे related कोई भी theory आया तो you will be able to manage it तो क्या है सबसे पहले securitization का मतलब तो हुना हुआ क्या बहुत सारे जो banks है वो लोग ने अपना loan देना चालू किया तो say for example मेरा एक bank है जिसका नाम है ICICI bank मेरे पास 500 करोड रुपे थे ये 500 करोड का मैंने loan दे दिया हर तरह का loan दिया say for example मैंने home loan भी दिया auto loan भी दिया जो मेरे पास possible था वो सारा का सारा loan मैंने दे दिया अब हुआ क्या कि ये 500 करोड मेरे खतम हो गए but loan मांगने वाले लोग खतम नहीं हुए तो हो क्या रहा है कि अब there are more customer who are coming to me and telling कि हमारे को और भी loan चाहिए but loan देने के लिए पैसा चाहिए अपने पास तो यहाँ पे पैसा ही नहीं अपना तो पैसा खतम हो गया अपने इस उसाब loan पे दे दिया है तब एक महला अदमी को financial analyst को एक दिमाग में आया है कि यार ये जो मैंने loan दिया है ये loan के security में मैंने सारे के सारे loan के उपर एक papers ले लिया है अगर आप लोगों को पता होगा तो इसे for example अगर auto loan इस bank ने दिया है तो कहना इसे auto के papers bank के पास पड़ा है अगर bank ने home loan दिया है तो home के सारे mortgage papers अपने पास पड़े business loan दिया है तो business के सारे जो papers वो अपने पास पड़े बरबर है, and they are as good as in liquid assets, because मेरा 800-500 करोड जो भी था मेरे पास, वो 500 करोड तो मैंने दे दिया है, अब 500 करोड के सामने मेरे पास क्या आया है, यह papers आया है, क्यों ना इन papers को एक investment में convert करके, इन papers के basis पे और loan लिया जाये, I mean investment लिया जाये, और वो investment जो पैसा आया है, उससे यह ज all thought process behind securitization, तो sir, idea तो बहुत अच्छा है, बर कैसे करेंगे, तो आओ मैं आपको बताता हूं logically, so 500 करोड दे को एकदम in-depth नहीं जाओंगा, एकदम quickfire revision वीडियो है, so इसके लिए I want to ensure, कि मैं एकदम बोले न, चीजों को crisp रगू, बाकि आप लोग अपने language में लिख सकते हो बिंदास कोई problem नहीं है, and इसके लिए मैंने क्या किया है पता है क्या, मैंने यहाँ पे हर एक चीज का head point लिख लिए है, because अंदर का तो वैसे भी अपने को याद नहीं रहता है, तो मैंने जितने भी chapters है, सब का, यहाँ पे मैंने head points लिख लिए है, because एक जगे पे आप और कुछ भी करने का जरुरत नहीं है, so that's the whole thought process, so यह जो भी है, जितने भी chapters है, सब का head points है, मैं quickly वो आप लोगे साथ discuss कर लूँगा, in the time available, ठीक है, so एक दम in detail analysis नहीं हो पाएगा, उपर उपर से आप लोगो सब चीज समझा दूँगा, मैं so that you are eligible enough, कि वो 25 mark का जो theory आ रह है, so head points, बाकी खुद का थोड़ा language, you will definitely get, जितने भी marks का है, उसका 80% तो definitely मिल जाएगा, and that's what we want, right, चलो, अब आजाते हैं, अपर लोग सिकुरिटाइजेशन के उपर, so सिकुरिटाइजेशन में बात कुछ ऐसी है, कि bank के पास, जो भी loans था, पैसा था, उसका उसने loan दे है, अब मेरे पास सब papers पड़ है, now what the bank will do is, bank यह सारा का सारा papers को, जो illiquid asset है, उसको liquid asset में convert करना चाता है, but sir, वो कैसे करेगा, यह illiquid asset को liquid asset में convert, तो उसके लिए bank एक नया entity form करेगा, जिसको नाम दिया है, SPV, special purpose vehicle, तो ICICI bank, ICICI bank, will now form a new special purpose vehicle, जो यह काम के लिए ही, अपन लोग बनाने वाले हैं, तो ICICI bank, यह SPV, special purpose vehicle को setup करेगा, यह special purpose vehicle क्या करेगा, पता है क्या, एक credit rating agency के पास जाएगा, और यह credit rating agency को जाके बोल देगा, कि भाई, credit rating agency, सुन, हमारे पास कितने सारे loan के papers पड़े हैं, क्या यह loan के papers सही हैं, क्या यह genuine है क्या, तो credit rating agency बोलेगा, यह सब genuine है, अब यह credit rating agency, यह जितने भी loan के papers है, इसके basis पे कुछ trenches बनाएगा, क्या बनाएगा, अगेन I am telling you, शौट में समझा रहो, ध्यान से समझ लो, इसके basis पे कुछ trenches बनाएगा, मतलब, say for example, auto loan है, अब auto loan है न, तीन या पात साल कही होता है, say home loan है, home loan 25 साल का होता है, say business loan है, business loan भी 5-10 साल का होता है, so अलग-अलग-अलग maturity के अलग-अलग papers है, तो वो अलग-अलग basis के उपर, अपन लोग कुछ यहाँ पे products बनाएगे, basically अपन लोग यहाँ पे investment products बनाएगे, क्या बनाएगे, investment products बनाएगे, अब यह जो भी papers है, कैना इसे यह security है, genuine है, यह वो credit rating agency ने check कर लिया है, यह papers लेकर जाकर मैं investor को दूँगा, और investor को बुलूँगा कि भाई देखो, मेरे पास यह सारे papers है, क्या आप इस paper के basis पे, मुझे investment दोगे, क्या, obviously सामदे में आपको interest दूँगा, तो investor बोलेगा कि हाँ या, secure हो गया, हम लोग भाई, आदमी अगर क इसी को भी पैसा देता है, then in that case उसका सबसे बड़ा tension क्या होता है, क्यार पैसा return आएगा कि नहीं, तो अब यह investor को tension free हो गया, क्योंकि उसको पता है कि yes, there are genuine papers and credit rating agency का काम ही होई है, उसने देख लिया, कितना जन्विनिटी है, जितना papers का अच्छा value है, उतना interest अपन कम दे स ले भी रहे होंगे, तो अब यहां क्या हो रहा है, credit rating agencies यह papers को साथ में लेगा, समझ लेगा, और अब इस bundle करके, अब इसको unbundle करेगा, और इसके अलग-अलग products बनाएगा, यह product आपन जाके investor को देंगे, और investor को दिखाएंगे और बोलेंगे कि भाई देखो, यह genuine, अम ल मेरे पास पैसा आया है, वो मैं और जो नए लोग लोन लेने के लिए मेरे पास आ रहे है, उन लोगों को मैं लोन दे दूंगा, कैसा लगा idea, मस्त है ना, जो अब मेरे पास जो customer आ रहा था, मैं उसको यह बोलू कि दूसरे bank के पास जाओ, उससे अच्छा, मैंने यह illiquid assets क लiquid assets में convert कर दिया है, अब होगा क्या पता है क्या, यहाँ पे जब मेरे पास यह जो 500 करोड वाले जो लोग है, auto loan वाले, home loan वाले, business loan वाले, यह जैफे जैफे मुझे पैसा देते जाएंगे, वो पैसा मैं investor को देते जाओंगा, उसका मेरे पास यहाँ पे interest आएगा, मैं स सबका काम हो गया, ठीक है, मेरे को additional funding चाहिए था, to get more customers, so can I say, वो मेरे पास आगया है, जो investor है, उसको investment opportunity चाहिए था, वो भी secure वाला, वो उसको मिल गया है, credit trading agency, यहाँ पे, obviously, assure कर रहा है, that things are being done in the right process, और यह सब को manage करने के लिए, बीच में एक merchant banker भी होता है, तो मोटा आप लोगो securitization का पूरा-पूरा idea आगया, right, अब इसके basis पर अगर मेरे को answer लिखना है, तो I think things are very very easy and manageable now, so securitization का process, bank, loan देता है customer को, अब इसको originator बोलते हैं, obliger बोलते हैं, वो सब चीज़े अभी फटा-फट समझ लेंगे, don't worry, so bank क्या करता है, loan देता है पहले customer को, loan इतना सारा उसने दे दिया कि उसके पास पैसा कतम हो गया, but इतने सारे loan दिये कि ये loan के papers आये हैं, और वो loan के papers को, अब मैं asset में convert करता हूं, वो loan के papers को credit rating agency को देता हूं, credit rating agency उनको study करके, अपने वो बोलता है कि बहुत सब सही है, इसको अपन investor को देते, investor से पैसा लेंगे वो जो पैसा है, उससे नए customer को देंगे, नए interest मिलेगा, बाकी जो मेरा पुराने जो भी loans दिये है, उससे जो भी interest और principal repayment आया है, उसके मैं use करूंगा, मेरे investor को देने के लिए, इस process को बोलते है, securitization, ए समझू everybody, बस तो यहाँ पे अपने को यही process securitization में follow करना है, तो let's, let's see, let's see, यह रहा, so यह रहा मेरा securitization का process, क्या है देखो, creation of financial instrument, अब देखो, मैंने है न, मेरा main काम यहाँ पे आप लोग को है यह समझाना ही था, अब मैं बहुत जादा detailing में नहीं जाने वाला, because मैं को एकदम crisp वीडियो रखना है, because I want कि at least आप 2-3 बार यह theory को आप के main exam center पे पहुचने के पहले कर ले, 15 page का यह theory रखने का एक ही reason है, that इससे आपका 2-3 बार revision हो जाए, and मैंने सारा का सारा theory, जितना भी आपके module का theory है, उसका जितना भी main main points है ना, सब इसमें cover कर लिया है, ठीक है, अब 15 page है, तो फटा-फट भी हो जाएगा, अपने को tension भी ने रहेगा किसी चीज़ का, ठीक है, तो back quick fire level पे अभी आप लोग को एकदम बता देता हो, logic मैंने आप लोग को बता दिया इसका, अब थोड़ापन fast way में कर लेंगे, बाकी, आप लोग अपने live page में लिग सकते हो, आयो इस level तक अभी उतना आप लोगा preparation हो गया होगा, so स सबसे पहला है मेरा creation of financial instruments, तो देखो अब मेरा financial instrument create हो गया, SPV create हो गया, bundling and unbundling, पहले मैंने जितना भी मेरे पास था, loan का papers उसको bundल किया, और फिर, अलग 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 में ट्रेंचIs में, उसकोolsबंद चिए, उसको unbundling किया, कहा पर होता है ट्रेंचिज, यह यह जब मैं, यह जो मेरे loan papers है ना इस loan papers को अब अलग-अलग products में मैं बनाऊंगा ठीक है ना, जिसको कम time के लिए invest करना है, उसको auto loan का papers का एक trench बना के दे देंगे जिसको long time के लिए invest करना है उसको home loan का एक trench बना के दे देंगे समझी हूँ, so that's how it is done so उसको बोलते है bundling and unbundling फिर बात में आते है tool of risk management, so I think काफी अच्छी तरह से risk management हो गया है मेरा जो investor है, हूँ भी risk free है उसको भी लग रहे है, secure चीज मिल रही है structure भी में finance हो गया है trenching आप लोगों मैंने समझाया दिया, homogeneity मतलब जिसको जैसा loan चाहिए, उसी सबसे मैं एक trench बनाऊंगा और उसको दे दूगा, homogeneity का मतलब होता है, of same thing तो same चीज को बोलते है, homogeneity तो जैसा-जैसा investor का preference है उसको वैसा मैं bundling करके देता जाऊंगा, चलो next के उपर आजाते है benefits of securitization तो from the angle of originator, तो सबसे पहले आप लोगो समझना होगा, originator कौन होता है तो originator अपना bank originator अपना bank तो यह जो main ICICI bank था वो कौन था मेरा originator, फिर होता है एक obliger, वो होता है मेरा main customer जिसको मैंने loan दिया फिलाल originator, जो main word है उसके उपर ध्यान देते है तो originator मेरा है यह bank bank तो सबसे ज़्यादा कुछ हो गया because उसने अपने balance sheet को touch भी नहीं किया और उसके पास additional funding आ गया, भई मैंने तो मेरे balance sheet को कुछ भी नहीं किया, यह तो off balance sheet funding हो गया ना, ठीक है ना, मैंने जो भी papers था, वो खाली मैंने credit rating agency को दे दिया उसने bundling, unbundling करके नहीं investment कर दिया, यह सारा काम को है मेरे, एक नए SPV के setup के through, so we are doing something called as off balance sheet funding, क्या बोलते है इसको off balance sheet funding, फिर बाद में क्या बोले है, देखो, more specialization in the main business, अभी देखो, मेरे मेरे main business के ओपर focus करना SPV, मेरा बाकी का सारा काम कर लेगा, मेरे financial ratios भी better हो जाएंगे, because अब मेरे पास funds भी आ गया है, at the same time, मैंने कोई चीज़ dilute भी नहीं की है, borrowing cost भी overall base में reduce हो जाएगा, because मेरे को जो loan मैंने दिया है उस पे जो interest मिल रहा है, and जो मैं सामने investor को दूँँगा, उसमें थोड़ा मैं एक difference रखूँगा, so that I tend to gain, from the angle of investor, investor भी खुश, diversification of race, तो उसने भी एक नए instrument में invest कर दिया है regulatory requirement के हिसाब से है उसको तो एक security भी मिल गया है, and default का भी chance नहीं है, because credit rating agency है, credit enhancers है इतने सारे लोग है, यहाँ पर अच्छा, इसमें अभी देखो primary participants कौन होता है, एक होता है originator, जो main bank है SPV, SPV में ही तो यह सब transaction हो रहा है, तीसरा है मेरा investor, और फिर साथ में secondary investor जैसे obligers है तो मैंने बोला आपको, obligers कौन है जो मेरा main customer है, जिसको मैंने 500 करोड का पहले loan दिया था, वो मेरा obliger है अभी यह सब words आप लोगो click होते जाएंगे, because अपना, वो पुरा financial transaction पुरा अपने को clear है फिर बाद में होता है, इसमें यहाँ पे एक rating agency, because यह rating agency जो तक approve नहीं करेगा, तब तक I cannot make the trenches, फिर receiving and paying agent, who will work on our behalf agent or trustee, trustee trust form करना पड़ेगा, so that कहीं पे भी कोई financial fraud ना हो जाए, credit enhancer credit rating agency के साथ है, credit enhancer होगा, जो approve करेगा that yes investor को एक confidence देगा, that yes the transaction is being done right, and structure, यह basically मेरा एक merchant banker होगा, जो यह पूरा का पूरा process को complete करेगा mechanism of securitization, creation of pool of assets I think अभी यह सब अपना mechanization clear है pool of assets create हो गया SPV को transfer किया, administration of assets हो जाएगा, through merchant banker and crediting agency recourse to originator, अब यहाँ पे जो भी मेरे papers है वो सारे के सारे crediting agency के पास है, SPV के पास है, अब जब जरुवत पड़ेगा, जब मेरे obliger का loan complete हो जाएगा, तो we will get that papers and अपन वो papers उसको दे देंगे return, sale of securitized papers, वो ही कर रहे हैं अपन लोग अभी, जो securitized papers उसी को sale कर रहे है, repayment of funds, तो जो भी funds अपने लिए अभी investor को pay कर देंगे, किसके through, तो जो मेरे को 500 करोड का भी repayment आते जाएगा, यह मैं का, उससे मै करते जाओंगा, credit rating credit rated instrument जो भी अभी यह instrument आपने लोग बना रहे देया all credit rated, तो अपने को tension नहीं है क्या problem आता है, stamp duty कई बार आपको दो-दो बार stamp duty pay करना पड़ता है because अब आप SPV भी है और investor भी आ गया है, originator भी है, obliger भी है, तो stamp duty का multiple transactions हो सकता है तो उसके जिसे cost बढ़ सकता है फिर taxation aspect थोड़ा complicated है इसका accounting can be problem, lack of standardization, see in India जैसी country में अभी तक ये चीज़े standardized नहीं हुई है, so therefore it can create a problem inadequate debt market the debt market of USA is much bigger than equity market, unlike India India में इतना debt market के ओपर अभी trust नहीं है, ineffective foreclosure loss, again India में foreclosure, मतब अगर किसी को prepay करना है, तो penalty बहुत जादा है and therefore it creates issue, खाली SBI है, जो आपको foreclosure के basis पे, आपको कोई penalty charge नहीं करता है, बाकी सारी banks जादा charge करती है, तो वो अगर थोड़ा change हो जाएगा, तो I think this will become even better, securitization instrument से यहाँ पे सबसे देखो, पहले है pass-through certificate, तो एक बार, कही बार pass-through certificate issue करते है, pass-through certificate का issue, pass-through certificate का मतलब होता है, कि investor को directly, जो भी मेरा customer है, जिसको 500 करोड दिया है, वो जब repay करेगा interest, principal, or as it is, मैं investor को दे दूँगा, दूसरा pay-through security वो जैसे ही pay करेगा, मैं पूरा का पूरा उसको नहीं दूँगा, खाली जितना investor को interest या principal repayment due है, उतना ही दूँगा, बाकी का जो access है, वो मैं invest कर दूँगा, कहीं पे, that is called as pay-through security, एन आता है, फिर strip securities में दो होता है, कुछ लोग होता है कुछ investors होता है, जिनको regular basis पे income चाहिए, उनको interest only security दे देंगे, कुछ है, जिनको एक बहुत बड़ा sum चाहिए, for example, कोई, मेरे जैसे आदमी है, तो मेरे जैसे आदमी को है ना, काली regular basis पे interest आएगा, income आएगा, so I'm happy, so my interest only security में invest करूँगा, but, say for example, मेरे पापा है, तो मेरे पापा को regular basis पे थोड़ा अच्छा समझ चाहिए, क्यू, तो उनको लग रहा है कि मेरे को उनके बच्चों के education के लिए खर्चा करना है, marriage के लिए खर्चा करना है, तो उनके अभी बड़े-बड़े कुछ कर्चे है, जो आने वाले, तो इसके लिए विल गो इंटो principal-only security, तो वहाँ पे जो भी principal है, वो उनको regular basis पे repay होते जाएगा, and pricing of the securitized instrument, originator, उस हिसाब से pricing रखेगा कि उसका जो outflow ने वाला है, वो cover हो जाए, investor उसे आप से रखेगा कि उसका जो expected future cash flow है, yield to maturity जो उसको चाहिए, वो उसको मिल जाए, now ये chapter में जो भी आप लोगा, आप अपना module खोल लो, ने आप खोल लो module और module में देख लो, सारे जो भी main main points थे वो सारे मैंने यहाँ पे cover कर लिया है, आयो, आप लोगो समझ में आरवा होगा, keep commenting, so that मुझे motivation आते रहेगा, for making more such videos, next, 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 फिर बाते आजाता है मेरा start-up finance, start-up finance is as good as मेरा जो भी है shark tank India, and मैं तुम लोगों जानता हो, तुम लोग सब लोग shark tank India तेख चुके हो, अशनीर grower, Amand Gupta जो सी यह है, Nandita जो सी यह है, वो सब के कारण, तो आप लोगो यह chapter समझने में, समझाने में, ज़्यादा time नहीं जाएगा, some of the innovative ways to finance a start-up, so क्या-क्या, कैसे आप finance कर सकते हो, तो भाई, एक तो भाई, जो पैसा है वो लगाओ, या फिर आपका कोई friend-friend है family and friends है, वो लो के पास ले लो, थोड़ा personal credit ले सकते हो, peer-to-peer learning, मतलब friend से आप ले सकते हो, या फिर आपके save industry में कोई लोग है, उनसे आप लोग थोड़ा पैसा ले सकते हो, crowdfunding, अगर आप लोगो बता होगे, milap.org और यह सब crowdfund करते हैं, मतलब facebook पे आप लोग में add देखा होगा, कि if you want you can contribute, उसको बोलता है crowdfunding, crowdfunding का मतलब मेरे पास एक idea है, और मेरे को वो business के लिए पैसा चाहिए, तो मैं internet पे डाल दूँगा, facebook पे, instagram पे that yes, you can become a part of my company, you can fund it, I will give you shares, और हम एक दुसरे को जानते नहीं है, तो फिर भी यह चीज हो जाते है, that is called as crowdfunding, microloan चोटे-चोटे लेवल पे लिया जाता है, factoring, accounts receivable, तो अगर कोई company है जिसके आस बहुत सारे accounts receivables पढ़े, तो वो जाके एक factor को दे सकता है, तो से for example, 100 रुपे का मेरे पास accounts receivable है, मैं जाके एक factor को देऊँगा, तो फैक्टर बोलेगा, जो इसका पैसा मेरे को दो साल बाद आना था, बट मुझे अभी सरुवत है, तो वो मेरा काम यहाँ पे हो जाएगा, vendor financing, तो कई बार आप आपके जो vendor है, जो supplier है, उसको बोल सकते हो कुछ finance करने को, purchase order financing, तो purchase order, say for example, आपको reliance से कुछ purchase order आ गया है, तो purchase order लेके जाओगे, आप बैंक के पासर बोलोगे, बाई, देख, reliance का purchase order है, reliance का, reliance ने मुझे purchase order दिया है, तो उसके basis पे भी आपको loan मिल सकता है, तो यह कई तरीके है, innovative ways to finance a start-up, फिर बाद में है next pitch presentation, तो अभी अगर आपको Shark Tank India ने बुलाया, तो आप कैसे अपने आपको present करोगे, तो आप पहले अपना खुद का introduction दोगे, टीम के बारे में बताऊगे, क्या problem को आप change करना चाहते हो, तो अगर आप लोग ने प्यूश बंसल को सुना होगा, तो he always says, I am looking for a business which is solving some problem, तो क्या problem है जिसका आप solution ला रहे हो, marketing sales में आपका क्या है, क्या projection या milestones पहुचा है आपका, कि आपने कितना, आपका run rate कितना है, आप लोग सुनते होगे, लास्ट तीन साल में कितना sales किया है, दो साल में, तो वो income statement, cash pro statement, balance sheet है, competition को आप कैसे tackle कर रहे हो, आपका business model क्या है, and financing के आपके तरीके, क्या है ये, आप इस presentation में basically discuss करते हो, फिर बाद में आ जाता है, आप लोग का modes of financing for start-ups, तीन modes है, सबसे पहले bootstrapping, ये भी word सुना होगा, आप लोग ने bootstrapped का मतलब है, खुच से finance raise करना, आज की तारीक में सबसे best unicorn, जो bootstrapped है, वो है zero-da, आप लोग ने सुना होगा, निकल कामत, नितिन कामत की company है, they are totally bootstrapped, and at the same time, they are also profitable, bootstrapped का मतलब होता है, खुद के पैसे से, कोई भी business अब आप set up करते हो, that is called as bootstrapping, अब उस bootstrapping, अभी ये देखो, ये word मैंने समझा दिया है, अब खुद के language में लिख कर आऊ, राइट, वजब कुछ से, आप लोग ने fund करके, कोई business चालू किया, मेरे पास accounts receivable है, तो वो मैं जाके discount कर रहा के, पैसा raise कर लूँगा, या फिर leasing, तो कई बार, मैं बहुत जादा investment नहीं करूँगा, machinery के उपर, उसको मैं lease कर लूँगा, फिर बाब ने होता है angel investor, angel investor का मतलब होता है, initially जब मुझे, कोई business start करना है, तो मैं किसी funding वाले company के पास जाऊंगा, with expectation के मैं ठीक है, थोरे time में उनको मैं repay कर दूँगा, और उनकी भी expectation यह नहीं होती है, कि बहुत जादा उनको profit चाहिए, तो यह होता है angel funders, and venture capital fund, जिनके बारे में भी आपनों डीटेल में पढ़ने वाल है, तो secure capital is one of the best venture capital fund, जिसने इंडिया में काफी सारी companies में invest किया वा है, तो venture capital obviously एक particular time के लिए invest करते हैं, अगर आप लोगों को पता हो, तो Zomato, NICA, PTM, यह सारे यह लोग ने जो list किया है न, यह इन्होंने venture capital fund को repay करने के लिए, venture capital fund बोलता है कि मेरको यह 10 साल के अंदर 10-20 times, 5 साल के अंदर 20 times return चाहिए, ठीक है, और IPO is the best way to convert all your funding into best returns, ठीक है, तो उन्होंने उसी सबसे working होता है, तो venture capital fund को पैसा चाहिए, quick time में, but at the same time, वो आपके idea में तब invest करेगा, जब कोई आपके ओपर विश्वास नहीं कर रहा है, that's the risk that they are taking, so paytm में जब invest किया था venture capital ने, थो निदा उसका पता था, कि इतना huge level पे आ जाएगा, या flipkart है, या zomato है, इस सब कंपनीज में venture capital ने ऐसे टाइम पे इन्वेस्ट किया था, जब इंडिया में कोई start-up culture नहीं था, और इतना scope है, वो पता भी नहीं था, so let's see, अभी याप है, venture capital is generally finance new and rapidly growing companies, purchase their equities shares, कोई भी नया product develop करना है, उसमें वो help करते है, through active participation, venture capital का एक long-term horizon होता है, usually of five years, अगर आपके पास lack of liquidity है, then you can go to venture capital, इनके पास बहुत सारा पैसा है, so इनके पास कभी lack of liquidity नहीं होती है, they are risk takers, but they believe in equity participation, फिर बात में आजाता है, आप advantages of bringing venture capital है, सबसे best, बहुत वो लोग के पास जो knowledge है, वो लोग funding लाके दे सकते हैं, और भी वो लोग के पास connections है, idea लेकर आ सकते, long-term equity finance मिल जाता है, एक business partner है, जो आपके साथ risk and reward share कर रहा है, they will give you practical advice and assistance, network of contact है उन लोग का तो, public IPO के लिए अगर आपको जाना है, तो again it may be very very helpful, additional funds of round of funding चाहिए, तो भी आप कर सकते हो, by bringing a venture capital in your industry, stages होते हैं, अगर आपको seed money चाहिए, seed money माद वह एक तम, just मेरे को एक idea है, तो और मेरे को पैसा चाहिए, उसको कहते है seed money, बट बहुत जादा extreme level का risk होता है उसमें, next level अगर आपका seed money आ गया है, थोड़ा business just start हो है, start-up level पर आप आजाते हो, तो भी risk है, but that is at a high level risk, फिर first round होता है, तो भी थोड़ा आपका भी sales होना चाले हो गया है, फिर working capital अगर आपको चाहिए, तो second round funding होता है, अगर आपको और अभी अपनी company को profitable बनाना है, तो उसको mezzanine finance बोलते हैं, अगर आपको IPO के लिए जाना है, और पैसा चाहिए, तो उसको बोलते हैं bridge financing, यह level of risk भी मैंने यह आपर लिख दिया है, as per module, और भो भी आप लोग पढ़ सकते हो, फिर VC का जो investment process होता है, उसमें the whole process is this, deal origination, screening, due diligence, यह deal को structure करके, जो भी post investment activity and exit plan, exit plan मतब कितने साल में आप रहोगे, और फिर बाद में आप अपना यह venture capital को liquidate कर दोगे हमारी company में, sector कि कौन से sector के ओपर उनको focus करने दिया, very clear, promoter का focus क्या है, कितना turnover चीए, क्या stages पे वो लोग invest करते रहेंगे, all of that is decided well in advance, यहाँ पे दो तरगे होता है, एक domestic funds, एक offshore funds, offshore fund में, internationally अगर अपने को कुछ funding मिलता है, तो जैसे tiger global है, जैसे soft bank है, तो यह सब मेरा offshore funding होता है, domestic funding, अगर domestically मैंने pool किया है तो, तो यह मेरा हो गया, इसी के साथ chapter, start-up finance, I hope we are clear, और फड़ा फट आप लोग को चीज़े समझ में आती जारी है, मज़ा आते जारे है, next के उपर चल रहा हो मैं, that is called as risk management, identification of types of risk faced by an organization, तो यह भी काफी easy chapter है, इसमें वार के उपर practical समा सकते हैं, वो आप लोग अलग से कर लेना, अब यहाँ पर का क्या है देखो, strategic risk, compliance risk, operational risk, financial risk, तो कोई भी company के 4 तरगे risk होता है, और वो 4 तरगे risk में financial risk को, और 5 तरग में divide गया है, counterparty risk, political risk, interest rate risk, currency risk, liquidity risk, अभी देखो, यहाँ पर यह चीज़ें आपको खाली ध्यान में रखने हैं, main main points, बाकी अंदर का तो आप लोग यार, कुछ भी लिख रहा होना, क्या टेंचन है, strategic risk में होता है, जियो ने, जैसे strategic risk लिया था, क्या, कि वो free में, सब लोग को उसने starting में अपना बाट दिया, अब वो time पर उसने अगर free में बाटा, और लोगों ने नहीं लिया होता, तो उसके लिए strategic risk है, तो आपने कोई strategy बनाया, if that does not work, then it becomes a strategic risk for you, compliance risk, कही बार government के compliance के हिसाब से, अगर आपने नहीं चले, then in that case it becomes a problem, जैसे vote upon idea, तो उनको tax, approximately 10-10,000 का tax बनने को आ रहा है, because उनको नहीं ने compliance के हिसाब से tax पे नहीं किया, operational risk, अगर आप लोग का जो operations है, वो बंद हो जाए तो, तो say for example, यहाँ पे operational risk was faced by Kodak, तो Kodak को एक बहुत बड़ा operating, strategic risk was taken by Nokia, तो Nokia smartphone industry में बहुत लेट आया, तो उनको एक strategic risk लिया, operational risk was paid by Kodak, तो digital जब यहाँ पे cameras आ रहे थे, तब बो लोग नने वो चीज़ को नहीं लाए, so that was the operational risk, right, and then financial risk, इसमें बहुत सारी risk आते है, जैसे पहला है मेरा counterparty risk, तो counterparty risk का मदब, counterparty ने अगर पैसा देने से इंकार कर दिया, तो insolvent हो गया, तो counterparty risk है, political risk, इंडिया का import और export विचाइना बन, तो मेरे तो रस्ते लग जाएंगे, मैं बोलूँगा, रहे, बै, मैं तो चाइना से ही पुरा import कर रहा हूँ, तो वो एक political, आपको risk है, interest rate risk उपर नीचे होते रहता है, so अगर आपने बहुत जादा लोनली है, so it can become a risk for you, currency risk, अगर आपका import-export है, तो currency obviously is a risk for you, and last में है liquidity risk, अब इनफ पैसा होना चाहिए, बहुत सारे start-ups बंद हो जाते हैं, यह liquidity risk की वज़े से, because उनको funding ही मिलता है, but they are not able to secure enough inflows, तो यह आपके सारे risk है, इसमें से जितना याद रहे, याद रखके लिखकर आ जाना, strategic, compliance, operational, finance, उसके अंदर counterparty, political, interest rate, currency risk, and liquidity risk, चलो, next के ओपर चलते हैं, evaluation of financial risk, यह जो evaluation of financial risk है, इसमें सबसे पहले मिलको देखना है, stakeholders point of view के हिसाब से, बहुत टेंचन रहता है, जो हम लोग company ने बहुत जादा debt ना ले लिया, because अगर बहुत जादा debt ले लिया, और company liquidate होगी ना, तो फहले debenture roller को repay करेंगे, तो वो थोड़ा stakeholder को tension रहता है, companies point of view by excessive borrowing, ना होना चाहिए, liquidate ना हो जाए, हमारी यह company, kingfisher के जैसी, and government point of view के बहुत देखो, अगर bank या financial institution में बंद हो गई, then in that case, government को उनको फिर bailout करना पड़ता है, जैसे Lehman Brothers के case में हुआ था, फिर बाद में एक नया concept आप लोग के लिए, value at risk बहुत सही है, value at risk बताता है कि आपका जो portfolio या आपने जो security में invest किया है, उसको everyday downgrade होने का कितना chances है, so यहाँ पर worst case scenario आपने को देखना है, loss per day कितना हो सकता है, यह सब चीज के लिए, आपका calculations बहुत strong होना चाहिए, तो features of wear में कि बहुत कितना time period है, कितना confidence level है, कि आपका maximum इससे ज़्यादा loss नहीं होगा, statistical measure, standard deviation के basis आपने लोग करते हैं, one day का loss, one week, one month, यह, आप आपके client को पहले से बोल के रहों कि बहुत कि देखो, आपने invest किया है मेरी company में, या मेरे portfolio में, तो you will face this maximum risk, कितना probability है, यह loss होने का, risk आपने लोग कैसे उसको control कर रहा है, all of these are features of wear, कैसे आप इसको apply करते हो, इससे आपको पता चलता है, maximum possible loss आपको कितना हो सकता है, benchmark for performance measurement, आपका performance आप इससे measure कर सकते हो, fixed limit for individual dealing, यह बहुत जगे पर होता है, इससे ज़्यादा अगर loss नहीं होना चाहिए, तो आप इससे ज़्यादा deal नहीं करोगे, अगर उनको लग रहा है कि 50 लाग के उपर deal किया, तो आपको 10 लाग के उपर loss हो सकता है, तो 50 लाग बोलेगा, इससे ज़्यादा आपको deal नहीं करना है, enable management to decide the trading strategies, and asset and liability management के लिए भी, wear को use किया जाता है, कि कितना मेरा liability at risk है, फिल बाद में आ जाते हैं यहाँ पर, जो counterparty risk, political risk, interest rate risk, currency risk, जो मैंने बताया था, वो कैसे आपको बता चलेगा, जो अगर नेसेसरी resources नहीं में हो रहा है, project complete नहीं हो रहा है, regulatory restriction आ गये, hostile action of foreign government आ गया, तो यह सब चीज की वज़े से आपको counterparty risk हो सकता है, उसको आप कैसे manage कर सकते हो, पहले due diligence कर लो, भाई जो counterparty है, वो सही आदमी है के नहीं है, overexposed मत करो, अपने आपको किसी चीज मनदब ऐसा नहीं, कि आपका net worth है 10 करोड, उसमें से 8 करोड, आपने किसी एक particular party के ओपर focus कर दिया, तो वैसा मत करो, overexposed मत करो, performance guarantee एक बार, insurance आप लोग को करवा लेना चाहिए, political risk अपने सब को बता है, कि भाई कुछ भी resident investors है, currency issues है, foreign assets कुछ अगर exploit हो रहे हैं, यह सब चीज है, for example मेरा foreign में, अगर कुछ assets है, and there is a war with that country, then in that case, वो asset is a risk for me, so इसके लिए आप जितना हो सकता है, local लोगों से, joint venture में काम करो, local financing करो, तो tension नहीं रहेगा, interest rate risk, again monetary policy of the government, economic growth, यह सब चीजों के उपर dependent है, फिर last है मेरा currency risk, currency risk, again government action के उपर based है, interest rate inflation के उपर बहुत साधा, मेरा currency का fluctuations होता है, natural calamities के वज़े से उपर नीचे हो सकता है, so all of this war, rebellion है सब की उपर, मेरा currency risk based है, so अगर आता है question, तो we have to write this in the exam, चलो, next chapter के उपर आते हैं, and that is my security analysis, चलो, so next chapter है, मेरा security analysis, so यहाँ पर fundamental and technical analysis होता है, तो fundamental analysis मतलब, जो usually एक chartered accounting करता है, that we get into the depth of the knowledge of the company, company का business कर रहा है, company का आगे scope क्या है, company का आगे business में scope क्या है, and all of that, and दूसरा होता है technical analysis, जिसको यह सब से कोई लेना देना नहीं, जी हाँ, उसको यह market sentiments, and human behavior के basis पे, उसके prediction के basis पे, जब वो trading करते हैं, उसको बोलते है technical analysis, तो यह देखो, fundamental analysis, आपका dividend growth को study करेगा, economic analysis, industry, company, सब चीज़ को, say for example, अभी इंडिया में, electronic vehicles, चालो है, तो EV ऐसी वाली companies में, अपने को invest करना चाहिए, तो मैंने क्या किया, industry को analyze किया, economy को analyze किया, एक अच्छी company है, जो electric vehicles में जाना चाहिए, तो मैं Tata Motors में, invest करना चाहूंगा, so that all is called as fundamental analysis, so यहाँ पर, पहला economic analysis, factors affecting economic analysis, तो आपका national income, and related measures कैसा है, तो national income growth कितना अच्छा है, industrial sectors का growth कितना है, अच्छा है, अगर बहुत जादा हो रहा है, that is not good, so inflation कितना है, monsoon में आपका overall कैसा चल रहा है, monsoon कैसा expected है, because monsoon के basis में, agriculture in India, agricultural में बहुत जादा dependent है, दूसरा techniques used in economic analysis, so anticipatory survey आप करवा सकते हो, indicator approach है, तो leading indicators क्या है, lagging indicators क्या है, तो overall, for example अभी, Sri Lanka, तो श्री लंका में the indicators are not good, तो वो लोगों पता है, उनका political scenario was not good, so these are leading indicators, lagging indicators is, say for example, to a country like Pakistan, वहाँ पर यह lagging indicators, दे रहे एक दे तुनोंने, बहुत जादा over funding ले लिया है, चाइना के पास है, आज नहीं तो कल, they will face a issue for that, roughly coincidental indicators भी, आप देख सकते हो, तो यह कुछ points है, तो कैसे आप economic analysis करोगे, तो एक anticipatory survey करोगे, overall आपको market का sentiment कैसा लग रहा है, दूसरा है आपके पास indicator approach, तो leading, roughly indicators, and lagging indicators कैसे है, and last economic building approach, तो overall economic building के लिए, government क्या काम कर रही है, यह सब चीज़े देखके, आपको पता चलेगा, fundamentally how the overall situation is, and then you can probably invest in the company, and the economy, फिर बाद में आता है, यहापे industry analysis, factors affecting any industry, तो product life cycle, कोई भी particular industry का product life cycle, कितना बढ़ा है, demand supply gap कैसा है, तो क्या demand extra है, supply कम है, या overall supply जाद है, demand कम है, तो वो आपको एक देखना पड़ेगा, industry के लिए कैसा है, तो जैसा मैंने बोला, electronic vehicles के लिए, government attitude is good, demand is good, supply कम है, demand जाद है, आज की तारीख मेरे, product life cycle, तो अभी वो introduction stage पे, बहुँ जल्द growth stage पे जाएगा, state of competition in the industry, तो इतना competitive नहीं है industry, so all of that, technology and research, is again at a good level, तो यहाँ पे आपको यह चीज़ ध्यान रखने के लिए, you can remember electronic vehicle का example, and electric vehicle का example, and you will be able to remember this, technique used for analyzing industry factors, regression and input-output analysis, ठीक है, इतना important नहीं है, company analysis qualitative and quantitative measures पे आप कैसे करोगे, company का net worth क्या है, funds कहां से लिए, यह सब fundamental analysis है, क्या net worth है, यह मैंने actually किया भाई, JP Morgan में, बहुत सारी companies के लिए, तो company का net worth क्या है, funds कहां से लिए, company के promoters कौन है, ratios कैसे है, debt equity ratio कैसे है, अपन लोग कितने level पे, अपनने जो debt लिए है, उसको अपन रीपे कितना गर पा रहे है, interest coverage ratio कैसे है, all of that, cross-functional and time analysis, growth record कैसे है, मेरा financial analysis, जो अभी मैंने आप लोग को बता है, quality of management, बहुत important है, कितना अच्छा है, आपका corporate governance, company, कुछ fraud तो नहीं कर रही है, वो देखना regular basis पे ज़रूरी है, labor relations कैसे है, marketability of the share, so यह सब basis पे आप decide करोगे, that the company is doing good or not, and then you will basically invest, फिर बात में आजाते है, techniques used in company analysis, correlation regression analysis, trend analysis and decision tree analysis, यह बेसिस पे आप एक analysis भी अपना provide कर सकते हो, फिर बात में आते हैं, आपने लोग technical analysis के उपर, इसमें है principles of technical analysis, यह बोलता है कि भाई देखो, technical analysis क्या बोलता है, कि price moves in trend, तो उन्होंने कोई particular trend देखा है, उन्होंने कोई particular एक behavior देखा है, उस basis पे वो लोग decision लेते हैं, बहुत सारी theories है, दाव theory, तो दाव theory क्या बोलता है, कि तीन तरह के moment होता है, एक 12 months to 36 months वाला, उससे आपको bullish या perish trend, overall basis पे आपको से for example, पता चल जाएगा, तो अगर मैं यहाँ पे बोलता हूँ, कि भाई, अगर मेरे को रिलाइंस का share देखना है, R-E-L-I-A-N-C, रिलाइंस share price, तो यह रिलाइंस share price, अगर मैं यहाँ पे देखता हो, तो मुझे उसका trend के बारे में, पता चलता है, तो इससे मुझे ट्रेंट के बारे में बता चलता है, जिसके basis पे मैं यह बता पाऊंगा, कि whether we should invest in the company or not, trend of two weeks देख सकते हो, narrow movement day-to-day basis का देख सकते हो, that is called as Dow Jones theory, फिर है Elliot wave theory, यह लोग ने 75 years का prediction देखा, stock price का movement देखा, उसके basis पे waves create की, और फिर अपने analysis बनाएं, इसमें inclusive pattern है, go with the flow, जो wave का pattern चल रहा है, उससे आप से invest करो, या फिर पेटन उनको लग रहा है, जेंज हो रहा है अगर wave का pattern, then in that case, you can take your decision accordingly, and then फिर है मेरा random walk, तो यहादर में Elliot wave 75 के basis पे है, एक inclusive pattern है, और एक corrective pattern, अगर आपको लग रहा है, तो यह आप लोग यहाँ पे लिख सकते हो, and then random walk theory है, random walk theory बोलता है, कि यार share prices का कोई prediction नहीं है, कि वो जो भी changes हो रहा है, वो एक statistical basis पे, आप past data को analyze करो, statistics मिलेगा, वो statistics के basis पे आप invest करो, that's what technical analysis says, there may be periodical ups and downs, but there is no guarantee of anything, फिर बहुत सारी charting technique है, तो जैसे candlestick approach होता है, एक line chart बनता है, bar chart बनता है, कि वही कैसा bar चल रहा है उसके share का, फिर candlestick approach होता है, तो candlestick यहाँ पे एक बनता है, तो candlestick अगर यहाँ पे यह ऐसा बन रहा है, तो it's positive, यहाँ फिर अगर candlestick ऐसा है, तो इसका मतलब कि market डाउन जा रहा है, point and figure chart, तो यह सब charting technique के basis पे बोलोब decide करता है, technical analyst के how it should be, market indicators है, breath index, volume of transaction, अगर बहुत जादा है, तो अगर बहुत जादा है, जादा से जादा लोग mutual funds उसमें invest कर रहे हैं, relative stress, और support को अगर नीचे, support के नीचे नहीं गया, support को तोड़ दिया, then in that case, market नीचे जाएगा, so all of that is called as relative strength index, तो support resistance, वो लोग study करता है, उस basis पे decide करता है, कि company में invest करना चाहिए, या नहीं, फिर बाद में बहुत सारे price pattern भी है, तो upward channel दिखेगा, तो यह दे को head and shoulders है, यह इंसान का head and shoulders होता है, तो ऐसा कुछ pattern दिखेगा, तो इस का मतलब bearish market नीचे जाने वाल है, inverse head and shoulders अगर आपको दिखेगा, तो bullish pattern है, coil formation दिखेगा, मतलब uncertainty है, market में बोलना ही सकते, downward अगर pattern है, downward channel बनना है, तो falling prices, flag and pennant बनता है, मतलब price is going to continue, यह सब basically price patterns है, technical analysis का question आया, तो 4-5 लिख का राज़ा, तो यह दो रहता है, gap up and gap down, मतलब अगर market बहुत अच्छे लेवल पर, जो opening था, आपका जो कल का closing था, और opening में बहुत बड़ा gap है, and gap up है, gap उपर है, तो इसका मतलब market आज ऊपर जाएगा, gap down है, मतलब market आज नीचा है, मतलब closing जो last का देखा था, और आज का जो opening है, उसमें बहुत बड़ा fall है, then in that case, that is a gap down, so ऐसा सेनारियो है, decent using data analysis, moving averages, exponential moving averages, से related sums भी है, वो आप लोग देख सकते हो, fundamental and technical analysis, क्या है वो मैं आपको बता चुगा हो, जहां पर आप company को analyze करते हो, macro factors, company का GDP, inflation, interest, growth rate, sales, profitability, यह सब को जब analyze करके, आप invest करते हो, as a chartered accountant, आप यह सब use करोगे, you are doing fundamental analysis, और आप खाली basis, prediction के basis पे, historical data के basis पे जा रहे हो, then volume के basis पे जा रहे हो, and in that case, you are doing technical analysis, दोनों के अपने अपने positive है, negative है, यहां पे, price of share, discounts everything, price captures everything, उनका मानना है, जो भी movement हो रहा है, वो चीज के basis पे आप prediction कर सकते हो, long term investing में, obviously, always fundamental analysis का माँएगा, short term के लिए, yes, technical analysis is the best, फिर बाद में, there is something called as efficient market hypothesis, उसमें जो main चीज है, वो में आप लोगो बता देता हो, तो इसमें, तरह के form होता है, weak form of efficiency, semi-strong efficiency, and strong form of efficiency, weak form of efficiency में, price reflect all the information, of past basis, semi-strong efficiency में, कि आपके पास, जो past का information है, plus, जो public के पास information है, and strong form of efficiency, मतलब, public के पास, सारा information available, तो India, इंडिया is in semi-strong level, कि आपके पास past का भी data है, और public के पास, जो information होना चाहिए, वो है आपके पास, समझे लेओ, फिर strong form of efficiency, जो developed countries है, America, UK, Europe, यह सब, जिनके पास past भी data है, present भी data है, public का भी data है, private data भी है, तो आपके पास, सब information data available है, तो strong form of efficiency है, और यह जो under developed countries है, इनका weak form of, इनके पास खाली past data है, public का भी को information नहीं है, private भी information नहीं है, तो यहाँ पे volatility बहुत जाद होता है, weak form of countries में, तो मैं इसको under developed, developing, developed countries के, economies के हिसाब से, इसको rate करता हूँ, फिर बाद में आजाता है, empirical evidence, तो इसके लिए, again यह practical चीज़ है, serial correlation test, run test, filter rules test, आप यूज कर सकते हो, challenges to efficient market theory, अगर आपके पास, adequate information नहीं है, processing नहीं, irrational behavior है, या monopolisटिक influence है, तो आप नहीं यूज कर पाओगे, then यह chapter है, chapter 1, financial policy and corporate strategy, more of strategic management गए, तो खाली आप अपने हिसाब से, इसमें यह पर लिख सकते हो, typical चीज़ है, top level management, middle level management, functional level management, के लिए क्या strategy, use करना चाहिए, आपको maximize wealth, यह typical चीज़ है, आपको सब जगे दिखेगी, resource constraint में, कैसे आप better कर सकते हो, competitiveness कैसे कर सकते हो, so I think यह chapter more of a, self-read chapter, so I think you can do that, यहाँ पर जो exam में आएगा, वो आएगा, यह key decision within scope of financial strategy, तो यही चारो आपको लिखने जारना है, कि अगर आपको बुचा कि क्या decision है, क्या key decision है within scope of financial strategy, तो यही चारो चीज़े लिखनी है, कि financing decision, आपका investment decision कैसा होना चीज़े, dividend decision, portfolio decision should be taken in a proper manner, financial planning अगर करना है, तो यही टीन चीज़ आएगी, financial resources सही तरह से use करना है, financial tool, job के ratios है, वो पराबर से होना चीज़े, and financial goals should be in line with the objective corporate goals, organizational sustainability के growth, आपका कैसा होना चीज़े, dividend कितना दोगे आप, long term development कैसे करने वाले हो, all of that is a part of your organizational sustainability and growth, three things for corporate level strategy, suitability, feasibility, acceptability, यह याद रखना पड़ेगा, as it is अगर question आता है, तो आपको यह तीन चीज़े लिखकर आनी पड़ेगी, ways to make organization financially stable, तो आपके पास एक से जाधा source होना चीए, आपका अच्छा image होना चीए, values होने चीए, financially, autonomy and independence होना चीए, यह सब चीज़े अगर आप करते हो, then in that case, your organization will become financially independent and stable, फिर बाद में जो अपने typical charters है, जिसमें से practical questions यह आते, उसका अगर कुछ theory पूछना है, तो वो भी मैंने लेके रखा है, तो एक asset allocation strategies है, तीन तरगे हो सकती है, strategic tactical and insured asset allocation, valuation अगर real estate का करना है, तो चार तरीके से आप कर सकते हो, sales comp, मतलब market में, क्या basis पे sales हो रहा है, तो उसके comparison, वो बोलते है sales comp approach, income approach के, वो particular real estate से, कितना मुझे income मिल रहा है, cost कितना लग रहा है, कोई भी real estate खरीदने को, अगर मैं long term किसी, real estate property में invest कर रहा हूँ, तो after tax cash flows, उससे मुझे कितना मिल रहा है, फिर mutual fund में concept आ सकता है, side pocketing, तो क्या होता है, कई बार mutual fund, बहुत सारी जगा पे invest करता है, उसमें से, for example, 90% मेरा अच्छा है, 10% मेरा investment है, वो थोड़ा, ऐसी companies में चले गया, जो अभी, बोलते हैं ना, जिनका financial issues हो रहा है, इसके विशे से मेरा पुरा, NAV खराब हो सकता है, तो ये लोग क्या करते है, तो ये कोता है benchmark return, तो आपका जो company है, वो benchmark return से कितना deviate हो रहा है, वो ये tracking errors के थू मेरे को पता चलता है, तो अगर आप लोग देखोंगे, तो D minus D bar square, तो बहुत कितना आप deviate कर रहे हो, एक average benchmark return से, is what is going to be given by the tracking error, फिर बातने interest rate management, इसमें चार तरगे majorly swap होते है, plain vanilla, basic rate, asset and advertising swap, तो यहाँ पर, जो plain vanilla swap होता है, उसमें तो भई loan के सामने loan, तो मेरे पास fixed rate loan है, सामने वाले का floating rate loan है, मुझे floating चाहिए, उसको fixed चाहिए, we will create a swap, asset swap में basically bonds का एक exchange होता है, तो मेरे को एक particular bond चाहिए, कर सकते हो, features of swap options, तो swap options का मतलब क्या होता है, अगर आप swap with an option डाल रहे हो, तो for example, मेरे को 3 month का fixed period का एक interest चाहिए, but मेरे को लग रहे हैं कि I want a right for it, तो उसको बोलते है swap option, तो swap with option strategy is called as a swap option, तो यहाँ पे अगर आप swap में options को भी include कर रहे हो, so interest rate options को भी आप intrude कर रहे हो और बोल रहे हो कि भाई देख, मेरा अगर positive रहा, for example, मुझे लग रहा है कि fixed rate लेना चाहिए, और market का interest rate बढ़ गया, then in that case fixed rate is good, बट अगर market का rate नीचे गया, और fixed rate मेरे को नहीं चाहिए, तो I will not exercise the right, so options, but for interest traded securities is called as swap options, right, so इसमें usually 3 month का एक period होता है, option period refers to time in which यह आप transaction कर सकते हो, इसमें भी आपको premium pay करना पड़ता है, which is given as basis points, swap options can be cash settled at the time of expiry, फिर बाद में mergers and acquisitions के time पे, अगर कोई आप company, आपकी company को acquire कर रहे हैं, आप target company हो, और कोई hostile decor हो रहा है, उससे बचने के लिए, मैं क्या tactics use कर सकता हूँ, वो भी आपे मैंने दिया है, so divest teacher, इसका मतलब क्या होता है, say for example, कोई बड़ी company है, उसके बहुत सारे segments है, तो उसमें से थोड़े segments को मैं, क्या कर दूँगा, sell off कर दूँगा, तो अभी जो सामने वाला target, जो company था, hostile takeover करने वाला था मेरे को, उसमें से वो देखिया कि पाच्छे company, तो मैंने खुद बेज दिया, तो बहुत ड़े divest कर दिया, तो अब वो मेरी company को takeover नहीं करेगा, same for example, अभी इसमें poison pill, तो जापे Twitter ने यूज़ किया था, इलोन मस्क अगेंस में, तो poison pill में क्या होता है, ये companies, अपने ही companies में, और बहुत सारे right shares issue कर देंगे, तो उसे क्या हो जाएगा, number of equity shareholders बहुत बढ़ जाएंगे, और वो number of equity shareholders बढ़ जाएंगे, उसके बाद उनका voting लेंगे अपन लोग, हो सकता है, कि फिर वो इतने सारे equity shareholders देखकर, तो hostile take over ना करें, फिर बाद में next के उपर चलता है, crown jewels, तो उसे for example, crown jewels का मतलब क्या होता है, कि इसे Tata Suns को अगर, को hostile take over करने के लिए आरे, तो Tata क्या करेगा, उसका जो main companies है, TCS, Tata Motors, वो किसी और को देदेगा, तो अपना crown jewels, main company है, वो ही हमने किसी और को देदिया, तुम Tata Suns क्या ही acquire करो, फिर बाद में इदर देखें, green mail, आप mail कर सकते हो, और सामने वाली को बोल सकते हो, आपके कोई friendly company, जो आपको खरीदने में इंट्रेसेट नहीं है, उसको आप बोलोगे, नहीं तुम में को जबरदस्ती खरीद ले, या मेरा पार्ट खरीद ले, वो friendly company को दे दोगे, अब आपका थोड़ा ही पार्ट बचा है, वो hostile takeover शायद ना करे, golden parachute, इसमें क्या होता है कि आप आपका जो top level management है, उसको भर भर के remuneration दोगे और बोलोगे, अगर takeover होता है, then in that case management will get the top level of say, करोड़ रुपे का आपको compensation मिल जाएगा, आप ऐसा करोगे, तो वो सामने वाला खरीदेगा है नहीं, तो आप एक counter bit दे देते हूँ, तो अगर counter bit दे दिया, तो वो hostile takeover होने का chances कम हो जाता है, so all in all, यह जो basically इतना theory, मैंने compile किया है, try किया है कि एकदम short में, best आपको explanation भी दे दू, प्लीज यह video को at least 2-3 बार सुन ले न, main exam में जाने के पहले, इसमें से कुछ आ गया, तो well and good, you'll be able to score good, plus आप इसको पुरा 2-3 बार go through कर ले न, आपके mobile पे या, जो भी आपके PDF है या, अगर print गया, जो भी ले थो, so that will really be helpful, and please अभी देखो boss, अच्छी तरह से अपना preparation हो गया है, now time for us to give the best, अच्छी तरह से एकदम काम माइन में रहो, ठीक है, calculator at least एक से ज़्यादा ले लेना, because बहुत सारा calculation रहेगा, speed अच्छा रखना, SFM में paper छूटना नहीं चाहिए, मुझे ऐसा personally लग रहा है, कि ये बार institute थोड़ा unexpected paper रखेगा, SFM में starting से बोल रहा है, so let's see how it works, वो तो अब होगा, तब भी पता चलेगा, and all in all, let's give our best, अच्छा किया है अपने लोग ने, अब अपने को पीछे नहीं हटना है, ठीक है, starting से speed रखना, ये एक general point में आप लोग का बोलना चाहूँगा, formulas याद आए, तो formulas लिखना नहीं आए, तो कोई इतना load नहीं है, it's okay, कोई tension का बात नहीं है, ठीक है, logics जितना strong हो, उतना अपने लोग, logics के basis पे, solve करना paper को, तो जुरूरी नहीं है, कि हर चीज formula याद रहे आपको, logics है, उसके basis पे भी solve करकर आओगे, कोई tension नहीं है, theory at least 25 marks काने वाल है, वो secure कर लेना, तो वो भी अपने को फिर, अच्छा एक push मिल जाएगा, ठीक है, चालो, time for me to say, please अच्छी तरह इसे लिख कर आना paper, do share your comments, कैसा लगा आप लोग को ये video, in terms of theory and everything, and we'll talk about you, take care, give your best, bye-bye.